नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। अभी सुबह का टाइम है और बिल्कुल अभी अभी बारिश बंद हुई है। लगातार बारिश चल ही रही है तो अभी बस थोड़ी देर के लिए मैं ऊपर आई हूँ। जब बारिश बंद हो जाती है बस जब भी टाइम मिलता है कि अपने पौधों में कुछ काम कर लो। तो देखिए ये जो हमारा चंपा का प्लांट है कितना बड़ा हो गया है। जब से बारिश हुई है इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है। दोनों ही चंपा के प्लांट बहुत ही बड़े हो गए हैं। और देखिए पर्सलेन पर सुबह सुबह कितने सुंदर फूल खिल रहे हैं, लेकिन जैसे बारिश हुई है तो सारे फूल ख़राब से हो जाते हैं इसके बारिश पड़ते ही, वरना धूप निकली हो तो बहुत अच्छे बड़े बड़े फूल खिलते हैं। तो येलो और पिंक दोनों ही कलर के बहुत सारे फूल आज इन दोनों बास्केट्स में खिले हुए थे सुबह सुबह। पीले वाले तो बिल्कुल ही ख़राब हो गए हैं सारे, तो बारिश सारे फूलों को ख़राब कर देती है। देखिए दूसरा चंपा का है और ये तो एक तरफ को झुकता जा रहा है, पता नहीं क्या हो गया इसको, एक तरफ झुक रहा है और बहुत ही बड़े बड़े पत्ते हो रहे हैं और इसकी अच्छी ग्रोथ हो रही है, फूल तो आ नहीं रहे हैं। और देखिए गुड़हल पर कितनी सारी कलियाँ आ रही हैं और फूल भी खिला हुआ है इस पर। तो डेली आप मैं आपको दिखा रही हूँ गुड़हल पर बहुत अच्छे फूल आ रहे हैं, बारिश में बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है। तो आप बस ध्यान रखिए कि कीड़े वगैरह ना लगे हों गुड़हल पर। अगर पौधे पर मिलीबग्स वगैरह लग जाती हैं तो फूल फिर बहुत कम आते हैं, तो आप पानी में थोड़ा सा सर्फ डाल के स्प्रे कर सकते हैं या फिर नीम की पत्तियों को उबाल के उससे स्प्रे कर दीजिए। रेगुलर तीन चार दिन कीजिए तो बिल्कुल साफ़ हो जाते हैं ये, फिर नहीं लगते हैं। और पानी बिल्कुल रुकना नहीं चाहिए मिट्टी में, तो हमारे जो प्लांट हैं गुड़हल के वो बहुत अच्छे से चलेंगे। देखिए जरबेरा का प्लांट है मेरा, हैदराबाद वाला प्लांट है, बस यही बचा है और तो सारे ख़राब हो गए। जरबेरा के कई रंग थे मेरे पास। अब इस जैसे ही बारिश हुई है तो इस पर अब फूल आने शुरू हो गए हैं, कलियाँ आ रही हैं। देखिए एक नीचे भी आ रही है। तो बरसात में जरबेरा भी फूल देना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे ही बारिश हुई है तो इसकी ग्रोथ हुई है बहुत अच्छी। और यहाँ पर मैंने कुछ कटिंग्स लगाई थी, देखिए कि कुछ नए कलर्स हैं ये पोर्चुलका के, इन पर भी फूल खिले हैं। ये मेरा देखिए गुड़हल का दूसरा वाला प्लांट है, इस पर भी दो फूल खिले हुए हैं और बहुत सारी इस पर कलियां भी हैं। तो बरसात में ये प्लांट तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं जो मैं आपको दिखा रही हूँ। डेली इन पर फूल भी आ रहे हैं और कलियां भी बहुत अच्छी आ रही हैं और बिल्कुल हरे भरे एकदम सुंदर हो गए हैं ये प्लांट। इसके अलावा गुलाब पर भी बहुत अच्छी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है जो मैंने प्रूनिंग की थी और उन पर भी कलियां आने लग गई हैं। देखिए तो गुलाब की भी प्रूनिंग करेंगे तो इस टाइम पर बहुत अच्छी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी।
एक्सोरा पर भी बरसात में बहुत अच्छे फूल आ रहे हैं तो परमानेंट प्लांट है और गर्मियों भर, बरसात भर पूरे अच्छे फूल देता है। और जो मेरी बेलें थी उन पर भी अब छोटी छोटी सब्ज़ियाँ मुझे दिखने लगी। देखिए, ये छोटा सा खीरा दिखाई दे रहा है और काफ़ी सारे अब आने स्टार्ट हो रहे हैं। इनको लगाए हुए लगभग डेढ़ महीना हो गया है और अब इन पर अच्छे से फूल आ रहे हैं, खूब बढ़िया। तो 40-45 दिन में आने लगते हैं फूल। तो मैं हैंड पोलिनेशन कर दूँगी। वैसे तो चींटियाँ भी काफ़ी चल रही हैं इनके ऊपर, लेकिन फिर भी कर देते हैं। तो एक सिंपल फूल लेना है हमें और जो खीरे वाला फूल है उसको इससे टच कर देना है। तो बस इससे हैंड पोलिनेशन हो जाता है या फिर किसी ब्रश वगैरह से भी आप कर सकते हो। किसी भी ब्रश से इस फूल से थोड़ा सा पराग लेंगे और उस पर टच कर देंगे तो हैंड पोलिनेशन इस तरह से हम कर सकते हैं। इससे हमारा जो खीरा है वो ख़राब नहीं होगा, वो पूरी तरह से बनना स्टार्ट हो जाएगा। और कोलियस भी इस टाइम पर बहुत अच्छे ग्रोथ कर रहे हैं। देखिए कोलियस वैसे बरसात में ख़राब होते हैं, हो जाते हैं, लेकिन अगर हम इसको छोटे गमले में लगाएँ तो ये कभी ख़राब नहीं होगा। नीचे से कुछ पत्तियाँ इसकी भले ही थोड़ी बहुत ख़राब सी हो जाती हैं तो उनको हटा दीजिए। एक तो पानी रुकना नहीं चाहिए मिट्टी में और गमला छोटा लेंगे तो बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगा क्योंकि फटाफट से एक्स्ट्रा पानी निकल जाता है। छोटे गमला होने की वजह से पानी जल्दी सूखता भी है। जो भी खरपतवार हो जाती है वो भी हटा दीजिए क्योंकि बारिश में बहुत ज़्यादा ये इस तरह से घास फूस उग जाती है। तो कोलियस के रंग देखिए कितने सुंदर आ रहे हैं और ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है। अभी मैं अपने इस बेल के लिए एक थोड़ा सा ये मैं थोड़ा तार लगा रही हूँ यहाँ पर ताकि एक गेट जैसा बना दूँगी इससे। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक तार ये लगा दिया है, काफ़ी मेहनत के बाद मैंने इसको बांधा है, ऐसे गोल बांधा हुआ है और ऊपर भी मैंने एक तार से इसको सिक्योर कर दिया है ताकि ये बिल्कुल भी नीचे गिरे ना। तो ये जो मेरी कृष्ण कमल की बेल है इसको मैं इसके ऊपर चढ़ा दूँगी तो एक गेट जैसा बन जाएगा और इस पर फूल खिलेंगे तो काफ़ी सुंदर लगेगी ये। तो अभी देखिए मैंने इसको चढ़ा दिया है इसके ऊपर। अब इसके ऊपर ये इस तरह से चढ़ती जाएगी और गोल गेट बन जाएगा यहाँ पर, बिल्कुल ग्रीन सुंदर भी लगेगा और फूल खिलेंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा। इधर देखिए यहाँ पर एक और तार बाँध दिया है, तार ने यहाँ पे रस्सी बांधी है और ऊपर इसको तार से बाँध दिया है बीच में से। तो यहाँ पर भी एक गेट बना दिया है, ये अपराजिता के लिए बनाया है। इस पर अपराजिता की बेल चढ़ा दी है दोनों, सफ़ेद और नीली, तो ये इस पर चढ़ जाएँगी। यहाँ पर एक दूसरा गेट बन जाएगा। तो अभी एकदम हरा भरा दिखेगा थोड़े दिन में गार्डन, क्योंकि ये दोनों तरफ दो गेट बन जाएँगे। और फूलों वाली जितनी बेल हम लगाते हैं उनको इस तरह से गेट वगैरह बना देते हैं या फिर किसी भी गेट पर अपने मेन गेट वगैरह पर चढ़ा दें तो बहुत सुंदर लगती हैं। तो इस तरह से ही मैंने इनको कर दिया है। और ये मेरी रेन लिली है, जो एक्स्ट्रा इसकी पत्तियाँ वो सब मैं काट रही हूँ ताकि इस पर अच्छी अच्छी सी कलियाँ आएँ। बहुत ज़्यादा पत्तियाँ इसमें हो गई हैं। इसको इनको कट करने से थोड़ा सा नीचे हवा भी लग जाती है, धूप लग जाती है, नहीं तो बहुत ज़्यादा ये हो जाती हैं जिसकी वजह से बिल्कुल मिट्टी पर धूप ही नहीं पड़ती है। तो थोड़ा थोड़ा मैंने इनको कट कर दिया है।
तो दोस्तों, आज मैंने काफ़ी सारे काम निपटा दिए हैं और अभी गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, जैसे बारिश हो रही है तो बारिश बंद होते ही बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है। तो काफ़ी सारे काम हो गए, हल्की हल्की धूप भी निकल आई है। आज यही सब काम किए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much. Bye.